Hello everyone, this is your friend Sabiha. Welcome back to our channel Stairs to Excellence. आज हम इस सेशन में डिस्कस करने वाले हैं Urie Bronfenbrenner's ecological theory. ये थ्योरी बहुत ही इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में आती ही रहती है, तो आप सेशन मिस मत करना और स्टार्ट टू एंड पूरा देखना। और वीडियो पसंद आए तो एंड में लाइक ज़रूर करना और अगर चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो बिना टाइम वेस्ट किए सेशन स्टार्ट करते हैं। एक छोटे से इंट्रोडक्शन से शुरू करते हैं। हमारे जो साइकोलॉजिस्ट थे Urie Bronfenbrenner, इनका जन्म हुआ था रशिया में 29 अप्रैल 1917 को। ये जो है बॉर्न हुए थे, पैदा हुए थे और इनकी जो डेथ हुई थी वो हुई थी 25 सितंबर 2005 में। इनको इनकी थ्योरी के लिए बहुत ज़्यादा जाना जाता है, जो थी ecological system theory of child development. ये थ्योरी बहुत ही फेमस है और यही थ्योरी के लिए इनको सबसे ज़्यादा जाना जाता है, माना जाता है। Bronfenbrenner saw the process of human development as being shaped by the interaction between an individual and his or her environment. मतलब ब्रॉनफेनब्रेनर क्या देखते हैं कि एक बच्चे का जो डेवलपमेंट है वो उसी हिसाब से शेप होता है जैसा उसको environment मिल रहा है और जिन लोगों के साथ वो इंटरैक्ट कर रहा है। अगर अच्छे लोगों के साथ इंटरैक्ट कर रहा है, अच्छा environment है, तो उसकी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट भी अच्छी होगी, और बुरे लोगों के साथ इंटरैक्ट कर रहा है, बुरा environment है, तो उसी हिसाब से उसकी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट होगी। ठीक है। This theory argues that a person's development was affected by everything in their surrounding. मतलब यहाँ पर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट एक बच्चे की कैसी होगी जैसा उसको सराउंडिंग मिल रहा है। तो ये पूरा जो है environment पे बेस्ड है। जैसा environment रहेगा बच्चे की ग्रोथ और डेवलपमेंट वैसे ही रहेगी। environment बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस करता है एक बच्चे की लाइफ में और उसकी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट पे। He divided the person's environment into five different levels. और उन्होंने क्या किया, environment को फिर पांच डिफरेंट लेवल्स पे जो है डिवाइड कर दिया कि कौन सा जो है लेवल कितना बच्चे को अफेक्ट करता है उसकी ग्रोथ पे, उसकी डेवलपमेंट पे। तो हर एक लेवल को हम जो है डीप में जाके पढ़ेंगे और उसको समझने की कोशिश करेंगे। अब बात करते हैं ecological model की, जिसमें चाइल्ड जो है वो सेंटर पॉइंट पे होता है और डिफरेंट लेयर्स होते हैं जो कि बच्चे के environment का हिस्सा होते हैं और उसको डायरेक्टली और इनडायरेक्टली अफेक्ट करते रहते हैं उसकी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट पे। तो सबसे पहले जो है वो है माइक्रोसिस्टम, फिर आता है mesosystem, फिर है exosystem, then macrosystem and last is chronosystem. तो शुरू करते हैं माइक्रोसिस्टम से और बात करते हैं माइक्रोसिस्टम के बारे में।
अब माइक्रो सिस्टम की अगर हम बात करें तो माइक्रो सिस्टम नियरेस्ट लेयर होता है एक बच्चे से, और इसमें जो भी रिलेशंस आते हैं उन रिलेशन से बच्चे का एक डायरेक्ट इंटरेक्शन होता है, जिसकी वजह से उस पर डायरेक्ट इम्पैक्ट भी पड़ता है, इसलिए इसको इमीडिएट इन्वायरमेंट कहा जाता है। मतलब डायरेक्ट इंटरेक्शन होता है एक बच्चे का इन सब लोगों से, किससे, फैमिली से, स्कूल से और पीयर्स से। सो इसलिए इसको इमीडिएट इन्वायरमेंट कहा गया है। अब यहाँ पर जो है केयर गिवर्स का और पेरेंट्स का थोड़ा सा एक्टिव रोल होता है। अगर वो बच्चे का अच्छे से ख्याल रखते हैं और उसको सही चीज़ देते हैं सही टाइम पर, तो यहाँ पर उसकी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट अच्छी होगी। लेकिन वहीं पे अगर उसके स्टेप मदर या स्टेप फादर जो है सही डिसीजन नहीं ले पाते हैं उसके लिए या सही से ख्याल नहीं रख पाते हैं उसका, तो यहाँ पर वो चीज़ रुकावट बनेगी उसके ग्रोथ एंड डेवलपमेंट पे। ठीक है, तो यहाँ पर, अ, जो है फैमिली, स्कूल और पीयर्स का ज़्यादा रोल है, अ, माइक्रो सिस्टम में। अब बात करें अगर हम मीजो सिस्टम की, तो माइक्रो सिस्टम का जब आपस में इंटरेक्शन होता है वो होता है मीजो सिस्टम, मतलब कनेक्शन। कनेक्शन होना चाहिए जो भी हमारा, अ, माइक्रो सिस्टम है उनका आपस में एक दूसरे के साथ रिलेशन होना चाहिए। जैसे फैमिली का पीयर्स के साथ होना चाहिए, फैमिली का बच्चे के स्कूल के साथ इंटरेक्शन होना चाहिए। तो ये क्या होता है, कनेक्शन फॉर्म करता है और यहाँ पर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट बच्चे की और ज़्यादा अच्छी होती है। अब फैमिली में पेरेंट्स जो है उनको टाइम टू टाइम बच्चे के जो, अ, दोस्त लोग हैं उनको इनवाइट करते रहना चाहिए, उनसे बात करनी चाहिए। तो इससे पता चलता है कि कैसे दोस्त है उसके, ठीक है, कैसे इन्वायरमेंट में वो रह रहा है अगर बाहर जाता है तो, ठीक है। तो यहाँ पर वो चीज़ पता चलती है। और फिर अगर उसके अच्छे दोस्त है तो यहाँ पर वो बच्चा भी पसंद करता है कि हाँ उसकी फैमिली को उसके फ्रेंड्स पसंद है, तो यहाँ पर जो है उसका ग्रोथ एंड डेवलपमेंट पॉजिटिव होता है। और वहीं पे अगर उसके पेरेंट्स को उसके दोस्त पसंद नहीं है और क्रिटिसाइज़ करते हैं उसके सामने, तो यहाँ पे डिसइक्विलिब्रियम हो जाता है, जिसकी वजह से नेगेटिव अफेक्ट पड़ता है उसके बच्चे पर, ठीक है। और फैमिली और स्कूल में कैसा कनेक्शन होना चाहिए, जैसे स्कूल में कभी-कभी, अ, पेरेंट्स टीचर मीटिंग होती है या पेरेंट्स टीचर कॉन्फ्रेंस होता है, तो वो हेल्प करता है इन दोनों को, स्कूल को और फैमिली को जोड़ने में और बच्चे के बारे में जो है इंफॉर्मेशन शेयर करने में कि, अ, कैसा बच्चा पढ़ रहा है और उसकी सब कुछ, अ, जो है डिटेल फैमिली से शेयर करते हैं और फैमिली स्कूल से शेयर करती है। तो यहाँ पर वो चीज़ें इसलिए होती है ताकि ग्रोथ एंड डेवलपमेंट बच्चे की अच्छी हो सके। बात समझ आ रही है? अब नेक्स्ट क्या है, एक्सोसिस्टम। तो एक्सोसिस्टम जो है वो बच्चे को इनडायरेक्ट वे में उसकी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट पे अफेक्ट करता है। अब इसमें क्या आ जाता है, parents, work place, neighbours and extended family members. अब ये कैसे अफेक्ट करती है बच्चे को, तो अगर सपोज़ हम बात करें पेरेंट्स वर्क प्लेस की, तो अगर एक बच्चे के पेरेंट्स काम करते हैं कंपनी में और वो कंपनी उसके फादर को, अ, प्रमोशन देती है, ठीक है, तो प्रमोशन से क्या होगा, वो अपने बच्चे को अच्छे, अ, जो है फूड दे सकता है, टॉयज़ ला के दे सकता है, तो ये सारी चीज़ें वो अपने बच्चे को प्रोवाइड कर सकता है जिसकी उसकी ग्रोथ पे, अ, जो है पॉजिटिव इफेक्ट पड़ेगा। लेकिन अगर वहीं पर उसके फादर को प्रमोशन नहीं मिलता है और जैसे का-, कंपनी से निकाल दिया जाता है, तो यहाँ पर क्या होगा, अ, हो सकता है वो लोग अपने घर का रेंट ना भर सके या ग्रोसरीज़ ना खरीद सके, बच्चे की ज़रूरत का सामान नहीं खरीद सके, तो यहाँ पर बच्चे की ग्रोथ पर नेगेटिव इफेक्ट आएगा। तो इस तरीके से कंपनी जो है अफेक्ट करती है एक बच्चे की ग्रोथ एंड development पे इनडायरेक्ट वे में। बात समझ आ रही है? तो यहाँ पर बच्चे का जो है एक्टिव रोल नहीं होता, लेकिन फिर भी उसको, अ, जो environment है वो उसको अफेक्ट करती है। अब नेक्स्ट आ जाता है हमारा मैक्रो सिस्टम। मैक्रो सिस्टम में है social and cultural values. Social and cultural values भी बहुत ज़्यादा अफेक्ट करता है ह्यूमन development को शेप करने में, ठीक है। अब हर बच्चा अलग-अलग, अ, जो है, अ, कम्युनिटी में बॉर्न होता है, हर एक कम्युनिटी के रिचुअल्स अलग है, ट्रेडिशन अलग है, लाइफस्टाइल अलग है, तो ये चीज़ भी बहुत ज़्यादा अफेक्ट करती है एक बच्चे को। ब-, ये भी डिपेंड करता है कि वो कौन सी कंट्री में बॉर्न हो रहा है, वो कंट्री में कौन से लॉ फॉलो होते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा अफेक्ट करती है एक इंडिविजुअल को और एक पर्सन को, एक चाइल्ड को, ठीक है। एंड लास्ट जो है वो है हमारा क्रोनो सिस्टम। सो क्रोनो सिस्टम क्या है? It changes over time, मतलब टाइम के साथ साथ चीज़ें चेंज होते रहती है, बदलती रहती है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि कोई चीज़ आज जैसी है वैसे ही कल हो या वैसे ही परसों हो, बदलती रहती है, चेंज होते रहती है। अब अगर एक बच्चा environment में चीज़ें अडेप्ट कर रहा है, अडेप्टेशन सीख रहा है और उसी वक्त वो कोई अपने लव्ड वंस को खो देता है या कि उसके लव्ड वंस की डेथ हो जाती है, तो यहाँ पर वो चीज़ उसको बहुत ज़्यादा अफेक्ट करेगी उसके ग्रोथ एंड development पे, ठीक है। या फिर अगर उसके पेरेंट्स की डाइवोर्स हो जाती है तो वो चीज़ को वो सह नहीं पाएगा और वो चीज़ उसको बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव वे में अफेक्ट करेगी उसके ग्रोथ एंड development पे, और जो कि लाइफ टाइम के लिए हमेशा वो चीज़ें उसके ध्यान में रहेगी और उसको याद रहेगी, और हो सकता है बहुत ज़्यादा चेंजेस भी आ जाए उसके बिहेवियर में, ठीक है। तो इस तरीके से क्रोनो सिस्टम अफेक्ट करता है एक इंडिविजुअल को और एक चाइल्ड को। सो ये थे पांच लेवल Urie Bronfenbrenner theory के, जिन्होंने बताया है कि ये सारे लेवल्स बच्चे को इनडायरेक्ट और डायरेक्ट वे में अफेक्ट करती रहती है उसकी ग्रोथ एंड development पे। अब बात करेंगे हम Educational Implication की और देखते हैं टीचर और स्कूल का रोल क्या होना चाहिए।
So first is institution should create an environment that welcomes families and develop opportunities to enhance parental involvement and engagement with the school. मतलब यहाँ पर स्कूल और इंस्टीट्यूशन को ऐसा environment क्रिएट करना है जिससे फैमिली का इन्वॉल्वमेंट हो सके स्कूल के साथ, और उससे क्या होगा, फिर एक बच्चे की ग्रोथ एंड development पॉजिटिव हो सकती है अगर वहाँ पर टीचर इंफॉर्मेशन शेयर करती है एक पेरेंट्स को और पेरेंट्स इंफॉर्मेशन देता है बच्चे के बारे में एक टीचर को, तो यहाँ पर उसकी डेवलपमेंट जो है पॉजिटिव होगी, ग्रोथ जो है पॉजिटिव होगी। इसलिए पेरेंटल इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है teacher needs to work to support the primary child adult relationship. अब टीचर को ये ज़रूरी है कि वो प्राइमरी चाइल्ड एडल्ट रिलेशनशिप को सपोर्ट करती रहे। इससे क्या होगा कि बच्चे के अंदर ट्रस्ट पैदा होगा। अगर वो कोई भी एक एडल्ट के साथ अच्छा बॉन्ड बना पाता है तो उससे क्या होगा, एक बच्चे के अंदर ट्रस्ट जो है बिल्डअप होता है, डेवलप होता है, जिससे वो अपनी चीज़ें शेयर कर सकता है और जो हमेशा उसको सपोर्ट करे। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और टीचर ये चीज़ कर सकती है। Teacher should aware about the child's environmental system in order to understand more about the characteristic and needs of the child. अगर एक बच्चे को उसकी लर्निंग में बेहतर करना है तो टीचर को चाहिए कि बच्चे का environment पता करे कि कैसा है, ठीक है, उसका स्टेटस पता करे, उसके बैकग्राउंड के बारे में जानने की कोशिश करे। तो इससे क्या होगा, बच्चे की नीड्स पता चलेगी। हमें ये जानना ज़रूरी है कि बच्चे को उसके घर पे कैसा ट्रीट किया जाता है, कैसा ट्रीटमेंट मिलता है उसको, और उस हिसाब से हम फिर बच्चे को डील कर सकते हैं और उसको जो है समझा सकते हैं, पढ़ा सकते हैं और उस हिसाब से हम स्ट्रैटेजीज अपनी चुन सकते हैं। अब देखते हैं एक हेल्दी इकोलॉजी कैसी होती है और हाई रिस्क इकोलॉजी कैसी होती है। हेल्दी इकोलॉजी में फैमिली कैसी होती है, bonded to care givers, positive discipline. मतलब यहाँ पे जो केयर गिवर्स है या पेरेंट्स है या जो केयर टेकर्स है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा बॉन्ड होता है उनका अपने बच्चे के साथ, चाइल्ड के साथ, और यहाँ पर पॉजिटिव डिसिप्लिन होता है। हाई रिस्क इकोलॉजी में फैमिली कैसी होती है, इनसिक्योर बॉन्ड, इनकंसिस्टेंट डिसिप्लिन। मतलब फैमिली की बॉन्डिंग अच्छी नहीं होती है एक बच्चे के साथ, इनसिक्योर बॉन्ड होता है और इनकंसिस्टेंट डिसिप्लिन है, डिसिप्लिन भी यहाँ पर सही नहीं होता है। अब स्कूल का कैसा रिलेशन होता है हेल्दी इकोलॉजी में, सपोर्टिव टीचर होते हैं और एकेडमिक सक्सेस होता है। मतलब टीचर जो है वो बच्चे को सपोर्ट करते रहते हैं और सपोर्ट की वजह से बच्चे की ग्रोथ एंड development अच्छी होगी और एकेडमिक्स में भी उसको अच्छे मार्क्स मिलते हैं, वहाँ पे भी उसको सक्सेस मिलती रहती है। लेकिन हाई रिस्क इकोलॉजी में स्कूल में क्या होता है, कॉन्फ्लिक्ट्स विथ टीचर और एकेडमिक फेलियर। मतलब अगर ग्रोथ एंड development बच्चे की नेगेटिव हो रही है तो स्कूल में उसका टीचर्स के साथ कॉन्फ्लिक्ट्स होता है, मतलब टीचर के साथ उसकी नहीं जमती है या टीचर की बच्चे के साथ वो नहीं जमती है, और जिसकी वजह से एकेडमिक फेलियर होता है, एकेडमिक्स में भी बच्चा स्कोर नहीं कर पाता उस चीज़ की वजह से।
हेल्दी इकोलॉजी में पीयर्स कैसे होते हैं, पीयर एक्सेप्टेंस होता है एंड प्रो सोशल वैल्यूज़, मतलब उसके दोस्त उसको एक्सेप्ट करते हैं, वो ग्रुप उसको एक्सेप्ट करता है और प्रो सोशल वैल्यू होता है वहाँ पे। मतलब एक बच्चे, एक बच्चा जो है काइंड बिहेवियर दिखाता है, हेल्प करता है एक दूसरे को और रिस्पेक्ट देता है, तो ये सब क्या है, प्रो सोशल वैल्यूज़। लेकिन हाई रिस्क इकोलॉजी में क्या होता है, इसका ऑपोजिट होता है, पीयर कॉन्फ्लिक्ट्स होता है, मतलब दोस्तों के साथ उसकी नहीं जमती है, और एंटी सोशल वैल्यूज़, मतलब बच्चा या बहुत ज़्यादा लड़ता झगड़ता है अपने स्कूल में और सही बिहेवियर नहीं दिखाता है, तो वो क्या है, एंटी सोशल वैल्यूज़। तो इस तरीके से ये होता है हाई इकोलॉजी, मतलब फैमिली, स्कूल और पीयर्स का अच्छा रिलेशन होता है एक इंडिविजुअल और चाइल्ड के साथ, और हाई रिस्क इकोलॉजी में बच्चे के साथ अच्छा रिलेशन नहीं होता है फैमिली, स्कूल और पीयर्स का एक बच्चे के साथ। सो, इसलिए Urie Bronfenbrenner क्या बोलते हैं, every child needs at least one adult who is irrationally crazy about him और हर। मतलब बच्चे की ज़िंदगी में, बच्चे की लाइफ में एक ऐसा एडल्ट का होना बहुत ज़रूरी है जो उसके लिए एकदम पागल रहे, उसके लिए एकदम क्रेज़ी रहे। अब क्रेज़ी इन व्हाट सेंस, मतलब बच्चे का बहुत ज़्यादा ख्याल रखे, उसको बहुत ज़्यादा प्यार दे और उसको सपोर्ट करे जहाँ पर उसको सपोर्ट की ज़रूरत है। तो इससे क्या होता है, बच्चे के अंदर ट्रस्ट जो है डेवलप होता है और उसकी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट भी बहुत अच्छी होती है। तो ये था Urie Bronfenbrenner की थ्योरी। आई होप आपको आज का सेशन पसंद आया हो, और अगर आपको आज का सेशन पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना। So thank you for watching.